Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 16th of February 2023। तो गाइस आज है तारीख 16 फरवरी 2023 और है थर्सडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम पाँच बजे ये वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन-कौन अपने समय में वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट के अंदर ज़रूर से मेंशन करना। बाकी इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे इंपॉर्टेंट अलग अलग न्यूज़ सोर्सेस हैं जैसे कि PIB, down to earth, live mint के इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल को बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का जो एंड है ना वो बिल्कुल मिस मत करना। अगर आप एंड छोड़कर जाते हो तो सबसे बड़ी मिस्टेक करने वाले हो। वीडियो के लास्ट में आपको एक टेस्ट दिया जाएगा, उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना और देखना आपका कितना स्कोर आता है और आपने कहाँ कहाँ पर गलती की है। देखो यार, आज के पीपीटी में ना आपको यहाँ पर जो नीचे है वो जनवरी लिखा हुआ दिख रहा होगा। ये मैंने पुराने वाले पीपीटी में ही नया कंटेंट फीड कर दिया था, तो इस चक्कर में मैं इसको चेंज करना भूल गया हूँ। बट ये जनवरी का नहीं है, ध्यान रखना जो नीचे लिखा हुआ है, ठीक है, इसको इग्नोर करना। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे लिखना Deepak Yadav Education यूपीएससी, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और वहाँ पर फिर से आपको Deepak Yadav Education लिखना होगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने सेशन को। कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, बिल्कुल मैं क्रिस्प तरीके से समझाऊंगा और फिर वीडियो के लास्ट में आपको यहाँ पर एक टेस्ट भी देना होगा। आज का सबसे पहला आर्टिकल बात करता है फॉरएवर केमिकल्स के बारे में। इसको हम लोग पी एफ ए एस के नाम से भी जानते हैं। तो ये क्या है, क्यों है, चर्चा में समझते हैं। पहली चीज़ तो हम लोग समझेंगे न्यूज़ कि आखिरकार खबर क्या है। आपको हर एक आर्टिकल में इसी प्रकार का पैटर्न देखने को मिलेगा। ऊपर आपको न्यूज़ जानने को मिलेगी, प्लस उसके बाद आपको बैकग्राउंड डेटा जानने को मिलेगा, जहां से आपसे एग्जामिनेशन में सवाल पूछा जाएगा। तो खबर यहाँ पे यह है कि जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, इन्होंने रिसेंटली यहाँ पर एक स्टडी की है और उस स्टडी में पाया यह गया कि जो पी एफ ए एस है ना, ये कहीं ना कहीं देखो टॉक्सिक माना जाता है, काफ़ी जहरीला माना जाता है। इसका जो लेवल है वो कई गुना ज़्यादा मात्रा में पाया गया है स्वालबर्ड में। तो स्वालबर्ड क्या है? स्वालबर्ड बेसिकली नॉर्वे का ही एक छोटा सा आइलैंड है, अभी मैं आपको मैप में दिखाऊंगा। तो वहाँ पे आइस के अंदर, बर्फ़ में आप कह सकते हो फॉरएवर केमिकल्स पाया गया और इसका जो लेवल था वो काफ़ी ज़्यादा था, जो कि कहीं ना कहीं उस पर्टिकुलर रीजन के लिए, उस पूरे एरिया के लिए बहुत घातक साबित हो सकता है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। इस चक्कर में आपका जो पी एफ ए एस है ना, ये चर्चा में, जब तक आपको ये नहीं पता होगा तब तक आर्टिकल किसी काम का है नहीं। लेकिन अभी ये केमिकल न्यूज़ में है तो आपसे एग्जामिनेशन में सवाल बन सकता है कि भैया क्या है फॉरएवर केमिकल, है ना। लेकिन पहले हम लोग लोकेशन को देखेंगे।
तो यहाँ पे आप ये वर्ल्ड मैप देखोगे, ऊपर आपको यहाँ पर ये स्वालबार्ड देखने को मिलेगा। अगर मैं इस मैप को थोड़ा और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ तो ये आपको पूरा पर्टिकुलर मैप देखने को मिलेगा। यहाँ पर इंडिया हुआ, इंडिया के कंपैरिजन में ऊपर आप यहाँ पे जाओगे, ये पूरा का पूरा नॉर्वे है और ऊपर यहाँ पे स्वालबार्ड है, यानी कि ये एक नॉर्वेजियन आर्किपेलागो है, यानी नॉर्वे का ही एक छोटा सा आइलैंड आपको ये देखने को मिलेगा। यहीं पर ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल ऊपर वाले रीजन में है, नॉर्थ पोल पर है, काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ रहती है और यहीं पर आइस में ये फॉरएवर केमिकल देखने को मिला है। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पर यह है ना कि इससे नुकसान क्या हो रहा है। नुकसान इसलिए ज़्यादा हो रहा है क्योंकि ये ज़्यादा मात्रा में देखने को मिला है, इस वजह से ये ज़्यादा चर्चा में है। तो अब ये बात आती है कि आखिरकार सर फॉरएवर केमिकल्स होते क्या हैं। देखो, इसको हम लोग पी एफ ए एस के नाम से भी जानते हैं। इसका मतलब क्या होता है, per and poly fluorinated alkyl substances, ये इसका नाम है। अब आगे मैं इसको पी एफ ए एस ही बोलूँगा, इसकी फुल फॉर्म यहीं पर ध्यान में रखना। इसको हम लोग फॉरएवर केमिकल्स के नाम से भी जानते हैं। ये एक ऐसा केमिकल आपको देखने को मिलेगा जो कि मैन मेड है, यानी कि इंसान ने अपने हाथ से बनाया है। और इस प्रकार के यहाँ पे आप देख पाओगे तो लगभग बहुत सारे केमिकल्स हैं, लगभग 4700 के आसपास यहाँ पर इस प्रकार की केमिकल फैमिलीज ऐसी देखने को मिलेंगी जो कि बहुत ज़्यादा हाई केमिकल, बहुत मजबूत केमिकल माने जाते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग केमिकल्स माने जाते हैं, है ना। और ये इंसानों के थ्रू बनाए गए, उन्हीं में से यहाँ पर एक केमिकल ये भी है। तो ध्यान रखना, एक लार्ज केमिकल फैमिली से बिलोंग करने वाला ही ये केमिकल है फॉरएवर केमिकल। और इसको हम लोग बोलते हैं कि ये कहीं ना कहीं एक बहुत ज़्यादा मजबूत सिंथेटिक केमिकल है। क्वेश्चन यह है सिंथेटिक केमिकल क्या होता है। अगेन वही बात है, सिंथेटिक केमिकल्स वो केमिकल्स होते हैं जो कि ह्यूमंस के थ्रू बनाए जाते हैं। हम लोग यहाँ पे अलग अलग मेथड्स का यूज़ करके यहाँ पे इस केमिकल को बनाते हैं। ठीक है, तो पहली बार इस केमिकल को कब बनाया गया था, कब डेवलप किया गया था, नाइनटीन फोर्टीज़ में इसको डेवलप किया गया था। और आज के समय में कई सारे प्रोडक्ट्स के अंदर ये केमिकल पाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपके घर में नॉन स्टिक पैन होगा, है ना, उसके अंदर ये केमिकल मिलता है। उसके बाद वाटर रेजिस्टेंट टेक्सटाइल्स हो गया, फायर सप्रेशन फोम्स हो गई, है ना, आग बुझाने वाली जो भी फोम वगैरह होती है, इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके अंदर ये केमिकल्स पाया जाता है। तो ये केमिकल काफ़ी सारे कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स के अंदर भी पाया जाता है और इस प्रकार की चीज़ों में भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो फॉरएवर केमिकल क्या है, इतनी बात आपको समझ में आई, बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ में आई। अब एक पिक्चर और देख सकते हो यहाँ पे, जैसे हमारा रेनकोट हो गया, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो गए, फायर रिटार्डेंट फोम्स हो गई, फास्ट फूड के कंटेनर्स इवन ये आप देख पा रहे होंगे जिसमें कॉफ़ी वगैरह पी जाती है, ये फास्ट फूड के कंटेनर्स हैं, नॉन स्टिक जो भी आपके घर में पैन वगैरह है, या पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स हो गए हैं, या बहुत सारे यहाँ पर जो स्टेन रेजिस्टेंट कारपेट्स होते हैं, इन सब चीज़ों के अंदर में ये पी एफ ए एस का यूज़ होता है। ये ज़्यादातर केमिकल इन प्रोडक्ट्स के अंदर पाया जाता है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये एग्जैक्टली मतलब ऐसा क्या है इसमें कि इसका इतना ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर पता है ये एनवायरनमेंट में इतना ज़्यादा इतनी जल्दी बेकार नहीं हो पाता।
है ना। इसके अंदर खास बात यही है कि हमारे एनवायरनमेंट में ये डिग्रेड नहीं हो पाता, काफ़ी अच्छा और मजबूती से ये एनवायरनमेंट में आराम से टिक पाता है। दूसरा, ये मैंने बोला डिस्ट्रक्ट नहीं हो पाता है ना, यानी कि ख़राब नहीं हो पाता। तो इसके अंदर ये पावर आती कहाँ से? ये पावर आती है कार्बन फ्लोराइड बॉन्ड से, क्योंकि इसके अंदर एक कार्बन फ्लोराइड बॉन्ड देखने को मिलता है। ये हमारे पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक प्रकार का सबसे मजबूत बॉन्ड है और इसी बॉन्ड का यूज़ किया जाता है इस केमिकल में, जिसके बेसिस पर यहाँ पर ये केमिकल काफ़ी ज़्यादा मजबूत माना जाता है। इवन यहाँ पर एनवायरनमेंट के अंदर भी जल्दी यहाँ पर ये ख़त्म नहीं हो सकता। लेकिन बोला जा रहा है कि जब ये पॉल्यूटेंट्स बहुत ज़्यादा हो जाता है, अगर एनवायरनमेंट में बहुत सारा ये केमिकल इकट्ठा हो जाए तो कहीं ना कहीं ये बहुत सारी चीज़ों को बुरी तरह से डैमेज कर सकता है। और पिछले कुछ समय पर इंडस्ट्रियल प्रोसेस के माध्यम से ऐसे पॉल्यूटेंट्स बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो चुके हैं हमारे एयर में, सॉइल में, ग्राउंड वाटर में, लेक में बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। लेकिन ये जो केमिकल्स हैं ऐसा नहीं है किसी एक पर्टिकुलर एरिया में पाए जाएंगे दूसरे में नहीं पाए जाएंगे, दुनिया भर में देखने को मिलते हैं। दुनिया भर में यहाँ पर ये केमिकल्स का यूज़ किया जा रहा है और ज़्यादातर मतलब रिमोट से रिमोट वाला एरिया भी हो, यानी जहाँ पे इंसान भटकता भी ना हो, इवन आर्कटिक रीजन में देख पाओगे बहुत कम लोग रहते हैं, उस एरिया में भी यहाँ पर इन केमिकल्स को पाया गया है। इवन उसके बाद में ये जो केमिकल्स है ये डिटेक्ट किए गए हैं ब्लड के अंदर में, जो ब्रेस्ट मिल्क होता है उसमें भी डिटेक्ट किया गया है, वाइल्ड लाइफ के अंदर भी यहाँ पर ये केमिकल्स देखे गए हैं। लेकिन अगर इसका एक्सपोजर थोड़े बड़े लेवल पर होगा, थोड़ा ज़्यादा लेवल पे ये केमिकल्स अगर किसी कॉन्टैक्ट में आता है तो कहीं ना कहीं इससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। फॉर एग्जांपल, एक पर्टिकुलर पर्सन का जो लीवर है वो डैमेज हो सकता है, उसके बॉडी का कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ सकता है, है ना, जो इम्यून रिस्पॉन्स उसका वो कम हो सकता है, जल्दी जल्दी वो इंसान बीमार पड़ सकता है, उसका जो बर्थ वेट है वो कम हो सकता है और कई प्रकार के कैंसर्स यहाँ पर हो सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ भी देखने को मिलती है regarding this P F A S. Clear हुआ? चलो नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। अगले आर्टिकल में बात की गई है ऑपरेशन दोस्त के बारे में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल। आपको पता होगा रिसेंटली टर्की और सीरिया के अंदर भूकंप आता है और उस भूकंप के बाद में बहुत सारे देशों से टर्की ने मदद मांगी है और उस मदद में इंडिया ने भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी हेल्प टर्की को प्रोवाइड करवाई है। जो यहाँ पर हेल्प हमने प्रोवाइड करवाई है ना, इसी के दौरान यहाँ पे हमने एक ऑपरेशन चलाया, इसको एक ऑपरेशन का नाम दिया गया है स्पेसिफिकली, उसका नाम है ऑपरेशन दोस्त। तो ऑपरेशन दोस्त के तहत यहाँ पर टर्की को मदद पहुँचाई गई। अच्छा, मैं आप लोगों से यहाँ पर एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ। पिछले साल की बात है, साल 2022 की, जब रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा था तो यूक्रेन में कई सारे जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं वो फंस गए थे, उनको वापस से इंडिया लाया जा रहा था। तब भी एक ऑपरेशन चलाया गया था, ज़रा आपको नाम याद है उसका? बहुत सिंपल सा नाम है, बताओ उस ऑपरेशन का नाम क्या था। ठीक है, याद करो, नहीं थोड़ा दिमाग पे जोर डालो, देखते हैं यहाँ पर कितना याद है आपको। चलो उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं इस वाले पर्टिकुलर ऑपरेशन की। तो टर्की और सीरिया के अंदर रिसेंटली भूकंप आता है। भूकंप ज़्यादा बड़े लेवल का था, पता है, मैंने कवरेज कर रखा है इसके बारे में The Hindu के अंदर, याद होगा आपको। 7.9 मैग्नीट्यूड का वो अर्थक्वेक था, जिसके बेसिस पर बहुत ज़्यादा तबाही वहाँ पे मची है। कुछ इस प्रकार की पिक्चर्स आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और इसी के रिगार्डिंग ऑपरेशन दोस्त भारत ने चलाया और यहाँ पे टर्की की काफ़ी ज़्यादा हेल्प की है, बहुत सारा सपोर्ट यहाँ पे टर्की को प्रोवाइड करवाया गया है।
जब ऑपरेशन दोस्त की बात करते हैं तो बहुत सारा मतलब कि आप कह सकते हो एक रेस्क्यू मिशन चलाया गया, काफ़ी सारे जो लोग हैं इंडिया से वो वहाँ पर भेजे गए और मतलब कि डिज़ास्टर थोड़ा बड़े लेवल पर था। अगर आप ये देख रहे हो कि अलग अलग देशों से ऐसा सपोर्ट जा रहा है तो आप इमेजिन कर सकते हो कि क्या हालत हुई होगी, हज़ारों से ज़्यादा लोगों की वहाँ पे जान जा चुकी है। अब इस ऑपरेशन के दौरान इंडिया ने अपनी जो नेशनल डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फोर्स है ना, जब भी कोई डिज़ास्टर आता है इस प्रकार का नेचुरल डिज़ास्टर, तो उसको उससे निपटने के लिए यहाँ पर ये जो फोर्स है उसका हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये एनडीआरएफ की टीम जो है वहाँ पे भेज दी गई। उसके बाद बहुत बाकी सारा मटेरियल्स, मेडिसिन, मेडिकल इक्विपमेंट्स और भी बहुत सारे खाने पीने के आइटम्स ये सब टर्की और सीरिया में भेजे गए इस पूरे के पूरे इंसिडेंट के दौरान। इवन जो एनडीआरएफ की टीम है इसके साथ साथ जो डॉग स्क्वाड है, है ना, डॉग का पूरा का पूरा जो यूनिट है वो भेजा गया, क्योंकि वो जो डॉग है वो क्या करेगा, जो विक्टिम्स होंगे उनको सूंघ कर पहचान सकता है। देन उसके बाद में जो मेडिसिन है, ब्लैंकेट्स हैं, फोर व्हीलर्स हैं, एम्बुलेंस वगैरह भी यहाँ पर भेजी गई हैं। आपने वीडियोस जो वायरल हुई हैं वो वीडियोस देखी होंगी, है ना, एम्बुलेंस वगैरह तक यहाँ पर इंडिया ने भेजी हैं टर्की को। जबकि टर्की काफ़ी सारे मैटर में आपको पता होगा इंडिया के अगेंस्ट में रहता है, चाहे वो कश्मीर वाला इशू हो उसमें हमेशा पाकिस्तान को सपोर्ट करता है, रिलेशंस कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं है इंडिया टर्की के, लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से इंडिया का रिस्पॉन्स रहा है। बात क्लियर हुई। अब उसके बाद में यहाँ पे अभी मैंने एक वर्ड यूज़ किया, नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स। आप यहाँ पर ये लोग देख पा रहे होंगे एनडीआरएफ इंडिया लिखा हुआ है ना, तो ये यहाँ पे वही व्यक्ति हैं, एनडीआरएफ की टीम है इंडिया की। तो ये इंडिया की एक स्पेशलाइज्ड फोर्स होती है कि अगर मान लो कोई ऐसा नेचुरल डिजास्टर आता है तो वहाँ पे रिलीफ प्रोवाइड करवाने के लिए ये पर्टिकुलर टीम काम करती है। बस एक छोटा सा पॉइंट दोस्त इतना ध्यान रखना कि इस पूरे एनडीआरएफ टीम को हमने बनाया है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के तहत, ठीक है ना। एक छोटा सा पॉइंट ये ध्यान रखना। आगे आते हैं। आगे बढ़ने से पहले यार मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको भी प्रेस कर देना। एक हमारा टारगेट है टू के प्लस लाइक्स का, जिसको आप पूरा कर सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है सबसे ज़्यादा चर्चा में रहने वाले आर्टिकल की, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की। आपने पिछले कुछ दिनों में बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल देखे होंगे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को लेकर कि अब दिल्ली से मुंबई जाने का जो रास्ता है उसमें जो पहले आपको 24 घंटे लगा करते थे, अब 12 घंटे में आप दिल्ली से मुंबई पहुंच सकते हो। तो हुआ क्या है, एक हाईवे यहाँ पर तैयार किया जा रहा है हमारे साल 2023 के अंत तक, यानी कि इस साल के एंड तक ये हाईवे रेडी हो जाएगा। तो क्या है पूरा मामला समझते हैं। रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर आप कह सकते हो इनॉग्रेशन किया है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का राजस्थान के दौसा में। तो उद्घाटन हुआ जिसके बेसिस पर यहाँ पर चर्चा में है, लेकिन अभी ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसके ऊपर काम चल रहा है। तो हम समझेंगे कि ओवरऑल ये है क्या। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की अगर हम बात करते हैं तो पहला पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये इंडिया का एक लॉन्गेस्ट एक्सप्रेसवे होने वाला है, भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होने वाला है, जिसकी लंबाई 1386 किलोमीटर्स के आसपास होगी। ये जो एक्सप्रेसवे है ये ट्रैवलिंग डिस्टेंस को कम कर देगा। जैसे मैंने आपको बताया दिल्ली यहाँ पर है और मुंबई यहाँ पर है, इनके बीच में जो डिस्टेंस है पहले लगभग यहाँ पे 24 घंटे लगा कर देते इस रास्ते को ट्रैवल करने के लिए।
और लगभग यहाँ पे आपको दिल्ली से मुंबई तक 1424 किलोमीटर का रास्ता तय करना पड़ता था, बट यहाँ पर इन चीज़ों को काफ़ी कम कर दिया गया है इस हाईवे की मदद से। सॉरी, मैं हाईवे वर्ड यूज़ कर रहा हूँ क्या? अच्छा, ध्यान रखना, हाईवे यूज़ हाईवे नहीं यूज़ करना, एक्सप्रेसवे यूज़ करना है। हाईवे अलग होता है, एक्सप्रेसवे अलग होता है। हाईवे पे आप देख पाओगे है ना, आपको स्पीड कम बढ़ती करनी पड़ जाती है, बट एक्सप्रेसवे पे आप बहुत बड़ी स्पीड पर लेकर लगभग सौ सौ किलोमीटर प्रति घंटा, 120 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से आराम से चल सकते हो, ठीक है ना। तो एक्सप्रेस वे वर्ड यूज़ करना है मुझे, ठीक है। सॉरी अगर मैंने हाईवे वर्ड यूज़ कर दिया है तो। तो ये इंडिया का एक सबसे लंबा एक्सप्रेस वे होने वाला है और मैंने आपको बताया डिस्टेंस कम हो जाएगा। अगर यहाँ पे पहले 1400 किलोमीटर का रास्ता तय करना पड़ता था तो ये रास्ता कम होकर लगभग 1200 किलोमीटर या फिर 1242 किलोमीटर टू बी प्रिसाइज हो जाएगा। टाइम की बात करें तो पहले 24 घंटे लग रहे थे, अब यहाँ पे 12 घंटे लगा करेंगे, ऐसा ही बताया जा रहा है। इस पूरे एक्सप्रेस वे को बनाने में जो खर्चा आया है वो लगभग 98,000 करोड़ रुपीस का आएगा। ये खर्चा कौन उठा रहा है, या फिर आप कह सकते हो ये जो पूरा हाईवे है वो कौन तैयार कर रहा है, एक्सप्रेस वे कौन तैयार कर रहा है, उसकी जिम्मेदारी National Highways Authority of India के पास में है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी कॉस्ट कितनी जा रही है ये मैंने आपको बताया, कौन बना रहा है इसको ये आपने समझ लिया। ये जो एक्सप्रेस वे है ये हमारे छः राज्यों से गुजरेगा, ध्यान रखना, छः राज्यों से गुजर कर जाएगा। दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दिल्ली, इधर यहाँ पे आप देख पाओगे जो कि मतलब हमारे स्टेट जैसे गुजर रहे हैं ना, यहाँ पे इधर राजस्थान हो गया, इधर गुजरात हो गया, है ना, बीच बीच में जो स्टेट्स आ रहे हैं यहाँ सबसे गुजरता हुआ जाएगा। इधर हरियाणा भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ध्यान रखना छः राज्यों से ये गुजर रहा है, बस इतना ध्यान रखना। दूसरा, ये बड़े बड़े शहर को कनेक्ट करेगा, जैसे कोटा, इंदौर, जयपुर, भोपाल, वडोदरा, सूरत, इन सब शहरों को यहाँ पर ये कनेक्ट करता हुआ आएगा, ये आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट कहीं पर कुछ और दिखाई जा रही है, कहीं पर कुछ और दिखाई जा रही है, आप लोग यहाँ पर ऐसा देखना। अब ये जो बनाया जा रहा है ना पूरा का पूरा एक्सप्रेसवे, इसमें दो और छोटे छोटे लिंक हैं। यहाँ पे मुंबई के पास लिंक रहेगा एक, इधर दिल्ली के पास पे एक छोटा सा लिंक रहेगा, फिर उसके बाद में यहाँ पर ये पूरा का पूरा एक्सप्रेसवे कनेक्ट होगा। फीचर्स क्या होंगे इसके, फीचर्स थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। ये एक्सप्रेसवे आठ लेन का है, आठ लेन का मतलब चार लेन इधर और चार लेन इधर, आठ लेन। इसको बढ़ाकर बारह लेन भी किया जा सकता है, छः छः लेन बनाई जा सकती हैं, तो बारह लेन तक भी बना बढ़ाया जा सकता है। इस प्रकार से इस एक्सप्रेसवे को तैयार करके चल रहे हैं। दूसरा एक और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा पूरे एशिया में, ध्यान रखना, पूरे एशिया का ये पहला एक्सप्रेसवे होने वाला है और पूरे दुनिया में ये दूसरा एक्सप्रेसवे होने वाला है। इसमें खास बात क्या होने वाली है, एक ऐसा एक्सप्रेसवे होने वाला है कि जिसमें एनिमल ओवरपास बनाया गया है। तो एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा ऐसा एक्सप्रेसवे है जहां पर एनिमल ओवरपास देखने को मिलेगा। अब एनिमल ओवरपास क्या होता है, ये पिक्चर देखो, ये नीचे रोड जा रही है और ये रोड जा रही है दूसरी तरफ, यहाँ पर जंगल है, यहाँ पर जंगल है। अगर यहाँ पे आप कह सकते हो नॉर्मल तरीके से किसी जानवर को रोड क्रॉस करनी हो, मतलब इस एरिया से इस पोर्शन में जाना हो, तो उसको रोड क्रॉस करनी पड़ेगी।
रोड क्रॉस करते हुए कई बार एक्सीडेंट हो जाएगा, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हो जाएंगे, बहुत सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो उसके लिए क्या किया जाएगा, उस एक्सप्रेस वे से उसके ऊपर एनिमल ओवरपास बनाया जाएगा। इस प्रकार से पूरा ओवरपास होगा। यहाँ नहीं, यहाँ पे जो जानवर है इस प्रकार से यहाँ पर आप कह सकते हो जैसे पुल टाइप का होता है ना, ऐसे ऊपर से गुजर सकता है इस वाले एरिया में, यहाँ से आ सकता है इस वाले एरिया में, उसको सड़क पे उतरने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, है ना। ये यहाँ पर इसका एक मेजर कॉन्सेप्ट है, तो ध्यान रखना, ये बहुत रेलिवेंट पॉइंट है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। ये आर्टिकल आपका GS paper number one important personality के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। मैंने The Hindu के वीडियो में भी आपको स्वामी दयानंद सरस्वती जीवनी इनके बारे में बताया था, प्लस यहाँ पे मैंने आपको इनके सारे कॉन्सेप्ट समझाए थे, मतलब कॉन्सेप्ट्स क्या एग्जैक्टली यहाँ पे जो भी इतिहास है इन पर्सनैलिटी को लेकर वो मैंने आपको बताया था। तो अभी उसी के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो हुआ क्या है, अभी हमारे पीएम मोदी आ, हमारे महर्षि दयानंद सरस्वती जी का जो 200वां एनिवर्सरी है, ध्यान रखना 200वां बर्थ एनिवर्सरी है, उसका सेलिब्रेशन कर रहे हैं। और ये जो सेलिब्रेशन किया जा रहा है वो अभी इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम दिल्ली के अंदर। तो इस वजह से यहाँ पर चर्चा में, क्योंकि अभी 200 बर्थ एनिवर्सरी का सेलिब्रेशन हो रहा है, तो इस वजह से आपको दयानंद सरस्वती जी के बारे में सारी बातें पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, स्वामी दयानंद सरस्वती जी एक फिलोसोफर थे, सोशल लीडर थे और आर्य समाज के फाउंडर थे। आपसे क्वेश्चन बन सकता है, घुमा के पूछा जा सकता है, दूसरे समाज का नाम दिया जा सकता है, तो ध्यान रखना ये आर्य समाज के फाउंडर थे। और इन्होंने यहाँ पर मतलब कि आर्य समाज बेसिकली एक ऐसा रिफॉर्म मूवमेंट था जो कि वैदिक धर्म के अंदर रिफॉर्म्स करना चाहता था, है ना। जो वैदिक धर्म है उसके अंदर यहाँ पे कुछ नई चेंजेस यहाँ पे लेकर आना चाहते थे। ये इनका मानना यह था कि आप सभी लोग वैदिक धर्म पर वापस आओ, इसी वजह से इनका एक स्लोगन था बैक टू वैदिक धर्म, है ना। तो इन्होंने यहाँ पर क्या हुआ, आर्य समाज को एस्टेब्लिश किया। इन्होंने आर्य समाज को एस्टेब्लिश कब किया था, 7 अप्रैल 1875 में। इनका जो स्लोगन था वो था बैक टू द वेदास, वैदिक धर्म नहीं, बैक टू द वेदास करके यहाँ पर इनका एक स्लोगन था। बाकी इन्होंने आर्य समाज को एस्टेब्लिश किया था 7 अप्रैल 1875 में बॉम्बे के अंदर में। 10 सिद्धांत थे इसके, 10 सिद्धांत जो कि बेसिकली मेजरली बेस्ड थे किसके ऊपर, गॉड, सोल, नेचर के ऊपर यहाँ पर आप कह सकते हो बेस्ड वो 10 सिद्धांत थे, ठीक है। इनका मेजर पर्सपेक्शन ये था कि हम यहाँ पे रिलीजन के अंदर कुछ चेंज कर सकें। जो कास्ट कास्ट वाली चीज़ें चलती थी, क्लास वाली चीज़ें चलती थी, उन सब चीज़ों के अगेंस्ट में थे। इनका मानना ये था कि जो हमारी सोसाइटी है वो कास्टलेस होनी चाहिए, कोई जातिवाद ना हो, है ना, कोई क्लासेस वगैरह ना हो, सब इक्वली हो, इस प्रकार की चीज़ पर यहाँ पे ज़्यादा बिलीव करते थे। इन्होंने यूनिवर्सलिज्म के ऊपर ज़्यादा फोकस किया, यूनिवर्सलिज्म को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाया, इसका प्रसार किया, इसको बढ़ाया, ना कि किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक कास्ट को। प्लस इन्होंने यहाँ पर एजुकेशन सिस्टम के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज किया। इनको बोला भी जाता है कि यहाँ पर इनकी जो सोच थी ना एजुकेशन के मतलब में, वो काफ़ी ज़्यादा आगे थी, एजुकेशन को काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ाना चाहते थे।
इवन यहाँ पे एजुकेशन को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने कुछ स्कूल्स को ओपन किया जिसको हम लोग डीएवी के नाम से जानते हैं, Dayanand Anglo Vedic school. Dayanand Anglo Vedic school जो है ना, ये स्टार्ट हुए थे 1886 में। 1886 में यहाँ पर एग्जिस्टेंस में आए और इन स्कूल्स को इसलिए बनाया गया था ताकि हम स्वामी दयानंद सरस्वती जी का जो विजन है ना, जो उनकी सोच है, उसको रियलाइज़ कर सकें। और जो ये पहला डीएवी स्कूल था इसको लाहौर में बनाया गया था, उस समय सब एक था तो यहाँ पे लाहौर में बनाया गया था, जिसके हेडमास्टर महात्मा हंसर हंसराज जी हुआ करते थे, ठीक है, हंसर जी थी, ठीक है, हंसर्ज नाम यहाँ पर है, ये हेडमास्टर इनके हुआ करते थे, किसके, डीएवी स्कूल के। उसके बाद में इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, एक बुक है जिसका नाम है सत्यर्थ प्रकाश, वो जो है इन्होंने पब्लिश किया था। प्लस इंडिया के इंडिपेंडेंस मूवमेंट में, भारत की आज़ादी में काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन दयानंद सरस्वती जी का रहा है। प्लस यहाँ पे इनके जो फॉलोवर्स थे उसमें श्री औरोबिंदो जी, श्री राधाकृष्णन जी भी यहाँ पर इनके फॉलोवर रहे हैं, ठीक है। ये मैंने आपको इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दिए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पे बात यही है सप्तक सप सप्तकोटेश्वर टेम्पल के बारे में, सॉरी मिस प्रोनाउंसिएशन के लिए। तो सप्तकोटेश्वर टेम्पल के बारे में हम बात करेंगे। टेम्पल अभी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, आपको रेलिवेंट पॉइंट्स पता होने चाहिए क्योंकि आपको पता है प्लेसेस को लेकर हर साल कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री ने अपनी जो खुशी है ना वो व्यक्त की है इस टेम्पल को लेकर। अच्छा ऐसा क्यों? क्योंकि इस टेम्पल के अंदर रिनोवेशन हुआ है, है ना, कुछ यहाँ पर इसी को अंदर कुछ बदलाव करे गए, चेंजेस करे गए, नया किया गया इसको। तो जो श्री सप्तकोटेश्वर देवस्थान है ना, यहाँ पर इनोवेशन हुआ है, चीज़ों को थोड़ा चेंज किया गया, थोड़ा नया सा किया गया है। ये टेम्पल जो है आपको गोवा में देखने को मिलेगा। तो इसके बेसिस पर यहाँ पर उन्होंने अपनी खुशी व्यक्त की है, जिसके वजह से जो ये सप्तकोटेश्वर टेम्पल है ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। तो ये जो ओरिजिनल टेम्पल था ना, इसको लगभग ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया गया था। कहोगे ओरिजिनल से मतलब क्या है, बाद में इसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया था ना, तो आप कह सकते हो ट्वेल्थ सेंचुरी में, लगभग ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास ये जो ओरिजिनल टेम्पल है इसको बनाया गया था। किसने बनाया था? कदम्बा डायनेस्टी ने बनाया था दीवार आइलैंड पर। दीवार आइलैंड जो है गोवा की बात हम लोग कर रहे हैं, वहाँ पे इसको कदम्बा डायनेस्टी ने इस टेम्पल को बनाया था। इसका एक छोटा सा एंट्रेंस हुआ करता था, वहाँ पे घंटियाँ लगी हुई थी, पांच बड़े बड़े पिलर्स हुआ करते थे, है ना, पिलर वाले हॉल्स देखने को मिला करते थे, बड़े बड़े हॉल थे जो कि पिलर पर टिके हुए थे। बहुत सारी अलग अलग आर्क इस प्रकार से डेकोरेटेड आर्क्स बनी हुई थी, बहुत अच्छी तरीके से नक्काशियाँ की गई थी, इंट्रिकेट डिजाइनिंग्स यहाँ पे देखने को मिला करती थी, है ना। जो हमारा छत होता है ना, ऊपर का जो लेंटन जिसको लेंटर बोलते हैं, वहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से डिज़ाइंस देखने को मिलते थे। प्लस यहाँ का जो सैंक्टोरम है, सैंक्टोरम आपको पता होगा मंदिर का जो मेन गर्भगृह होता है, जो मेन मेन जो अंदर बीच में हिस्सा होता है जहाँ पर देवी देवता की मूर्ति रखी जाती है, तो जो सैंक्टोरम वाली जगह है वहाँ पे प्लेन वुड का यूज़ किया गया था, सैंक्टोरम की वॉल पर प्लेन लकड़ी का यूज़ किया गया था। उसके बाद इस टेम्पल का जो मंडपा था उसको यूरोपियन स्टाइल में बनाया गया था।
फिर उसके बाद में लेटराइट और स्टोन केव्स से यहाँ पर पूरा का पूरा जो टेम्पल है वो घिरा हुआ था, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। यह टेम्पल का आपको यहाँ पर पिक्चर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख पा सक, देख सकते हो एक और पिक्चर इस टेम्पल का। अब मैंने आपको जब इतिहास बताया तो दो चार पॉइंट्स और ध्यान रखना। ओरिजिनल टेम्पल को कब बनाया गया था? ट्वेल्थ या थर्टीन सेंचुरी में या ट्वेल्थ थर्टीन सेंचुरी में बनाया गया था कदम्बा डायनेस्टी के थ्रू। लेकिन बाद में इसको डीमॉलिश कर दिया गया था, तोड़ दिया गया था बहामनी रूल के समय पर फोर्टीन और फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास तोड़ दिया गया था उस समय। लेकिन उसके बाद एक न्यू, तोड़ने के बाद में एक न्यू चैपल बना दिया गया था इसकी जगह पर सोलहवीं सेंचुरी में पोर्चुगीज़ के अंडर में यहाँ पर एक नया चैपल बना दिया गया था इस मंदिर को तोड़कर। लेकिन छत्रपति शिवाजी महाराज इनके शासन में इस टेम्पल को वापस से रिबिल्ड किया गया, वापस से बनाया गया। नाम सुन के यहाँ पर एक जोश आ जाता है। तो इस टेम्पल को वापस से रिबिल्ड किया हमारे मराठा किंग छत्रपति शिवाजी महाराज ने। प्लस यहाँ पर जो लिंग है उसको प्रॉपरली यहाँ पर इंस्टॉल करवाया था। और इस चीज़ के बारे में मतलब कि ये जो चीज़ें, जो कहानियाँ हैं ना, वो अभी भी सारी की सारी मेंशनड है। मतलब जो ये चीज़ें हैं, जो ये डेटा है, वो सब अभी भी यहाँ पर मेंशन किया गया है एक स्टोन के ऊपर, है ना, जो कि टेम्पल के एंट्रेंस में लगा हुआ है। जो टेम्पल के बाहर जब आप एंटर करते हो ना तो वहाँ पर एक स्टोन लगा हुआ है, उस पर ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं इस प्रकार से, ठीक है ना, कि क्या क्या इतिहास में हुआ है इस टेम्पल के साथ में। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में, ठीक है। अभी पिछले कुछ दिनों में ये बॉडी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही है, तो आपको कुछ relevant points regarding this body पता होने चाहिए। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में बात करेंगे तो इस बॉडी को 1851 में बनाया गया था। इस प्रकार से यहाँ पर इसका ये जो हेडक्वार्टर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस बॉडी को इसलिए बनाया गया था ताकि हम क्या कर सकें, जो कोयले के खदान हैं, कोयले के डिपॉजिट्स हैं, उनको ढूंढ सकें अपने रेलवेज़ के लिए। इस बेसिस पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को बनाया गया था। धीरे धीरे करके हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे आप कह सकते हो इसकी जो रिपॉजिटरी है ना, जो इसका कलेक्शन था वो धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ने लगा। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आज के समय पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास में आपको देखने को मिल जाती है। जब हम लोग बात करते हैं किसकी, जियो साइंस की, तो भूविज्ञान की बात कर रहे हैं, तो ये बेसिकली भूविज्ञान को लेकर काम कर रहे हैं, ज्योग्राफी को लेकर इनका एक मेजर कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। भूवैज्ञानिक के बारे में यहाँ पर ये चर्चा करते हैं। <coughs> तो इनका काम है अलग अलग सर्विस करना, है ना, अलग अलग यहाँ पर जो भी हमारा जियोलॉजिकल एरियाज है वहाँ पे सर्वे करने का काम करते हैं। इनका जो मेजर हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा वो कोलकाता में देखने को मिलेगा। छः अलग अलग रीजनल ऑफिसेज हैं, जैसे लखनऊ, जयपुर, नागपुर, हैदराबाद, शिलोंग, कोलकाता में इनके ऑफिस हैं। हर एक स्टेट में इनका एक यूनिट भी देखने को मिलता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। इनका जो मेन फंक्शन होता है ना जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का, वो कैसा है, जो हमारे पास में नेशनल जियो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन है, भूविज्ञान को लेकर जितना भी इन्फॉर्मेशन हमारे पास में रखा हुआ है है ना, उसको अपडेट करने का काम ये करता है ये geological survey of India. Plus आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि आज के समय पर यह बॉडी कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है, तो बता देना मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में इस बॉडी को रखा गया है।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में अमृत पैक्स 2023 के बारे में चर्चा की गई है। ये इंडिया का अभी तक का सबसे बड़ा नेशनल स्टाम्प शो है, ध्यान रखना। स्टाम्प आप समझते हो, जैसा ये पिक्चर में देख पा रहे हो, ये भी एक स्टाम्प है, टिकट जैसा जो दिख रहा है, है ना। तो एक स्टाम्प शो यहाँ पे ये है, इसको हम लोग नेशनल फिलेटिक एग्जीबिशन के नाम से भी जानते हैं। तो अभी यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन ने हाल ही में अमृत पैक्स 2023 का उद्घाटन किया है। और अमृत पैक्स 2023 का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? न्यू दिल्ली में किया गया। आपसे क्वेश्चन बन सकता है, तो ध्यान रखना अमृत पैक्स 2023 क्या है, ये एक नेशनल फिलेटेलिक एग्जीबिशन है। यहाँ पे आपको इतिहास दिखाया जाएगा इस स्टाम्प के माध्यम से। इस प्रकार से छोटे छोटे स्टिकर्स होंगे जिसके माध्यम से यहाँ पर इतिहास दिखाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एग्जीबिशन इसको ऑर्गेनाइज किसने किया है? डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने ऑर्गेनाइज किया है under the ministry of communication. बाकी कौन सी मिनिस्ट्री आज के समय पर इसको हैंडल कर रही है? तो ये जो पूरा का पूरा अमृत पैक्स चल रहा है ना, ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर हमारी सरकार के अंडर में किया जा रहा है। ऑब्जेक्टिव इसका क्या है? जो नेशनल फिलेटली एग्जीबिशन है, ये जो एग्जीबिशन है ना, यानी कि टिकट वगैरह जो आप बोलते हो, उसको कलेक्ट किया गया है और उसी के बेसिस पर आपको जो पूरा का पूरा शो है वो दिखाया जा रहा है। इस एग्जीबिशन के अंदर में आपको इंडिया की हिस्ट्री यानी उसका इतिहास दिखाया जाएगा, कल्चर दिखाया जाएगा, आर्ट और हेरिटेज दिखाया जाएगा। ये सब ऐसे छोटे छोटे स्टाम्प के माध्यम से दिखाया जाएगा, ठीक है। जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, स्टाम्प के माध्यम से सारी चीज़ें दिखाई जा रही हैं। तो ये इंडिया का ऐसा पहला, ये आप कह सकते हो, आप कह सकते हो इंडिया का सबसे बड़ा एक नेशनल स्टाम्प शो है ये, ठीक है। बात क्लियर हो गई। दूसरा एक चीज़ और ध्यान रख सकते हो, आपकी बार इसका थीम क्या है, आपसे क्वेश्चन बन सकता है अमृत पैक्स 2023 का थीम क्या है, इसका विषय क्या है। तो विषय है आज़ादी का अमृत महोत्सव, women power, youth power, nature and wild life and culture and history. इस प्रकार की चीज़ यहाँ पर इसका विषय है, ठीक है। आपसे एग्जामिनेशन में देखो थीम जो है ना वो डायरेक्टली एज it is रटना पड़ता है, ऐसे थीम डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है तंसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि लगातार चर्चा में बनी हुई है, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। देखो, पहली बार एक बर्ड सर्वे किया गया है तंसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में, और रिसेंटली हाल ही में ये बर्ड सर्वे किया गया था, जिसकी वजह से ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, ठीक है। जितने भी वॉलंटियर्स हैं उन्होंने लगभग 186 जो बर्ड्स की स्पीशीज़ हैं उसको रिकॉर्ड किया है, जिसके बेसिस पर ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी चर्चा में है। तो एक एक पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए, डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाता है। तो इसकी लोकेशन की बात करेंगे पहले तो तंसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है? महाराष्ट्र के थाने डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपको ये देखने को मिलती है। मुंबई से 90 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट रीजन पे जाओगे तो वहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा। इसको हम लोग बर्ड वॉचर्स के लिए पैराडाइज भी मानते हैं, यानी कि जिनको चिड़िया देखना पसंद है, चिड़ियों देखने में दिलचस्पी रखते हैं, उनके बारे में जानकारी लेने में दिलचस्पी रखते हैं, उनके लिए एक बहुत बढ़िया जगह है। आराम से काफ़ी सारी वैरायटीज़ की, काफ़ी सारी अलग अलग प्रजातियों की जो चिड़िया हैं वो वहाँ पर देख सकते हैं।
जो तंसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहाँ पर आपको दो नदियाँ देखने को मिलेंगी, तानसा और वैतरना। तानसा के नाम पे यहाँ पर इसका नाम रख दिया गया है, आप ऐसे भी ध्यान में रख सकते हो, जो कि हकीकत भी है। उसके बाद में तानसा रिजर्वायर भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ वैतरना और भातसा रिजर्वायर भी बनाए गए हैं। ये एक सबसे बड़ा सोर्स ऑफ वाटर है, यानी मुंबई और थाने के जो शहर पड़ते हैं ना, वहाँ पे जो पानी पहुँचता है तानसा, वैतरना और भातसा रिजर्वायर से ही पहुँचता है। ये रिजर्वायर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो। ये जो तानसा सेंचुरी है, इसके अंदर में एक फोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। फोर्ट कहाँ पे देखने को, एक किला देखने को मिलता है महुली में, और वो जो किला है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, एक पहाड़ी पर लगभग 762 मीटर हाइट की ऊंचाई पर स्थित है। वेजिटेशन की बात करें तो यहाँ पर ट्रॉपिकल मॉस डेसिडियस जो फॉरेस्ट है, वो जंगल है, वो देखने को मिलते हैं। फ्लोरा की बात करें तो कई सारे जानवर, कई सारे अलग अलग प्रकार के सॉरी प्लांट्स और एनिमल्स दोनों देखने को मिलते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो इसमें कलम्ब, बिबला, खैर, है, टीक, बैम्बू इस प्रकार के प्लांट्स देखने को मिलते हैं। जानवरों की बात करें तो 24 से ज़्यादा अलग अलग जानवरों की प्रजातियां पाई जाती हैं। बर्ड्स की 200 से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। बहुत सारे वाइल्ड एनिमल, जंगली जानवर भी पाए जाते हैं, जैसे पैंथर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मुश्किल से पाया जाता है। Panther, barking deer, mouse deer, hyena, wild boar, इस प्रकार के जानवर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। उसके अलावा देखो, कुछ ध्यान में रखो या मत रखो, लेकिन तानसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को लेकर ये लास्ट वाला पॉइंट ध्यान में रखना। यहाँ पर इन जानवरों के अलावा two critically endangered gyps species of vulture पाई जाती हैं। जो हमारी वल्चर होती है ना, वल्चर की दो ऐसी प्रजातियां पाई जाती हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरे में हैं। दूसरा वल्नरेबल पलास भी पाई जाती हैं। उसके बाद में पलास फिश, ईगल, देन उसके बाद में हेलेटिस ल्यूकोर्फिस, ये भी यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये जो जानवर है वो यहाँ पे पाए जाते हैं। ये एक क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में, एक वल्नरेबल कैटेगरी में, यानी कि ये जो जानवर है वो काफ़ी ज़्यादा खतरे में है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है क्राइस्ट द रिडीमर स्टैचू के बारे में। आपने जो आज का थंबनेल देखा है ना, वो इसी के बेसिस पर है। हम आर्टिकल भले ही लास्ट में डिस्कस कर रहे हो, लेकिन रेलिवेंट है। यहाँ पे जो स्टैचू आपको दिख रहा है ना, क्राइस्ट द रिडीमर का स्टैचू जो है, ये ये स्टैचू ब्राज़ील में स्थित है। बहुत ऊंचाई पर स्थित है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे बिल्डिंग्स वगैरह कितनी ज़्यादा छोटी नजर आ रही हैं। रिसेंटली क्या होता है, इस स्टैचू के ऊपर जो बिजली है ना वो गिर जाती है। यहाँ पे भी जो बिजली है वो इस स्टैचू से काफ़ी ज़्यादा टकराती है और ये पिक्चर अभी पिछले कुछ दिनों पहले सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ी से वायरल हुई थी, याद होगा। तो इस वजह से ये जो स्टैचू है वो चर्चा में है, तो आपको थोड़ी बहुत चीज़ें पता होनी चाहिए। क्राइस्ट द रिडीमर स्टैचू क्या है एग्जैक्टली, है ना, आओ डिस्कस करते हैं। आपने पढ़ा होगा जो हमारे seven wonders of the world है, सात अजूबे जो है ना, उसमें से यहाँ पर एक अजूबा ये भी है। सेवन वंडर्स में हमारा क्राइस्ट द रिडीमर स्टैचू भी आता है, आगे बताऊंगा। तो ब्राज़ील के अंदर में ये स्टैचू स्थित है। रिसेंटली यहाँ पर इसके ऊपर बिजली कड़कती है, जैसा मैंने आपको बताया, बिजली यहाँ पर इससे टकराती है और ये जो पिक्चर है वो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल होती है, जैसा आप यहाँ पर ये पिक्चर भी देख पा रहे होंगे, है ना।
आगे आते हैं। अब हम लोग पहले लोकेशन की बात करते हैं इस स्टैचू की। तो ये कहाँ पे स्थित है? ब्राज़ील के अंदर। ब्राज़ील एक साउथ अमेरिकन देश है। ब्राज़ील में भी यहाँ पर एक समिट देखने को मिलेगा, एक ऊंचाई देखने को मिलेगी, एक पहाड़ी देखने को मिलेगी जिसका नाम है माउंट कोर्कोवाडो। माउंट कोर्कोवाडो पर खासकर ये पर्टिकुलर जो स्टैचू है वो बनाया गया है। ये स्टैचू यहाँ पर जीसस क्राइस्ट को दिखाता है, जिनके जो हाथ हैं वो इस तरीके से यहाँ पर फैले हुए हैं। ऐसा आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इस प्रकार से हाथ जो है दोनों तरफ फैले हुए हैं, है ना। आगे आते हैं। फिर उसके बाद क्या बताया गया, ये स्टैचू यहाँ पे इसके जब आर्म्स देखते हो हाथ कितनी दूरी तक फैले हुए हैं, 28 मीटर्स तक यहाँ पर जो हाथ हैं उनको यहाँ पर बनाया गया है, इतने बड़े हैंड यहाँ पर बनाए गए हैं। दूसरा, इसको कंक्रीट से बनाया गया है। और सबसे बड़ी बात ध्यान रखना, ये जो स्कल्पचर है, जो स्टैचू बनाया गया है ना, ये कौन से डिज़ाइन का है, तो यह है आर्ट डेको स्टाइल। आपसे क्वेश्चन बन सकता है ये आर्ट डेको स्टाइल क्या होता है, तो ध्यान रखना ये आर्ट डेको स्टाइल स्कल्पचर है। इस पर्टिकुलर स्टाइल का यूज़ किया गया है इस पूरे के पूरे स्टैचू को बनाने के लिए। एक टूरिज्म स्पॉट भी है, काफ़ी सारे लोग काफ़ी सारे देशों से जाते हैं घूमने के लिए, यहाँ पर पूरा नज़ारा लेने के लिए, पूरा व्यू लेने के लिए, जैसा आप इस व्यू को देख पा रहे होंगे। आपको भी एक बेहतरीन सा यहाँ पे नज़ारा मिल पा रहा होगा। ये कोई एडिटेड पिक्चर नहीं है, ये बिल्कुल रियल पिक्चर है। इतनी ऊंचाई पर ही यहाँ पर इस स्टैचू को बनाया गया है, ठीक है। आगे आते हैं। तो आज के समय पर जो seven wonders of the world है ना, उसमें यहाँ पे क्राइस्ट द रेडेमर स्टैचू भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ब्राज़ील में, ठीक है ना, ध्यान रखना। आगे आते हैं। अब उसके बाद बात करेंगे आर्ट डेको, क्योंकि आर्ट डेको स्टाइल का यूज़ किया गया है इस स्टैचू में। तो आर्ट डेको स्टाइल क्या होता है, देखो एक मॉडर्न स्टाइल है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। जैसे हमारी बाकी आर्ट होती है ना, पेंटिंग, स्कल्पचर जैसी चीज़ें होती हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा अलग है। यहाँ पर थोड़ा सा आप कह सकते हो कि जो ज्योमेट्री है उसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, बहुत सारा सिमेट्रिकल वर्क होता है। मतलब आप देखोगे ऐसे आर्किटेक्चर बनाए जाते हैं इस स्टाइल में कि वो देखते रह जाओगे आप, है ना। मतलब जो डिज़ाइन वो काफ़ी ज़्यादा मॉडर्नाइज देखने को मिलेंगे, ऐसे डिज़ाइन बहुत कमी से बन पाते हैं। कहोगे ऐसा कैसा डिज़ाइन हो गया, तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा, ठीक है। कहोगे ये कहाँ सही लग रहा है, अब ये देखो ऐसा ये डिज़ाइन है। आर्ट डेको यहाँ पर पूरा का पूरा स्टाइल जो है इस प्रकार का होता है। इस प्रकार से यहाँ पे काफ़ी सारे जो आर्किटेक्चर्स बनाए जाते हैं, ये भी यहाँ पर एक रियल है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। नाउ फाइनली आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस की तरफ। आई होप आपने मज़ेदार से जितने भी आर्टिकल थे वो सब पढ़े हुए हैं। अब आप उसके बेसिस पर अपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना। पहले मैं एक साथ सारे क्वेश्चंस आपको बताऊंगा, उन क्वेश्चंस के आंसर देना, फिर लास्ट में आपको मैं सारे क्वेश्चंस के आंसर एक साथ बताऊंगा, फिर उसके बाद अपना क्रॉस मैच करना कितने क्वेश्चन सही करे हैं आपने, स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, स्कोर लिखे बिना नहीं जाना है किसी को भी। चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में। पहले आर्टिकल में हमने फॉरएवर केमिकल्स के बारे में डिस्कस किया था। तो फॉरएवर केमिकल्स के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है।
पहला स्टेटमेंट बोलता है कि फॉरएवर केमिकल्स जो है ना, ये एक लार्ज फैमिली केमिकल से बिलोंग करते हैं और ये हाईली परसिस्टेंस, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और ये नेचुरली अकरिंग केमिकल है, यानी कि प्राकृतिक तौर पर ये केमिकल्स पाए जाते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये केमिकल्स हैं ये हमारे एनवायरनमेंट में इतनी जल्दी डिग्रेड नहीं हो सकते, इतनी जल्दी यहाँ पर एनवायरनमेंट में ख़त्म नहीं हो सकते। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन बात करता है ऑपरेशन दोस्त के बारे में। तो ऑपरेशन दोस्त को लेकर बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर सभी को पता भी होना चाहिए। ऑपरेशन दोस्त एक सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन भारत ने लॉन्च किया है, कौन से कंट्री के लिए लॉन्च किया है आपको बताना है। Option A Yemen, option B Sri Lanka, option B Turkey या फिर ऑप्शन डी यूक्रेन। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है किस इसके बारे में, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के बारे में। तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक्सप्रेसवे इंडिया का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होने वाला है। इसकी जो लेंथ है लगभग thirteen sorry one thousand three hundred and eighty six kilometres के आसपास होगी और ये दस राज्यों से गुजरेगा। कितने? दस राज्यों से गुजरेगा। दूसरा स्टेटमेंट, ये आप कह सकते हो हमारे पूरे एशिया का पहला एक्सप्रेसवे होगा, एशिया का एक पहला एक्सप्रेसवे जहां पर एनिमल ओवरसीज बनाया जाएगा। मैंने आपको एनिमल ओवरसीज का कॉन्सेप्ट अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया है। अब इसके बेसिस पर बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है किस चीज़ के बारे में, ये बात करता है सप्तकोटेश्वर टेम्पल के बारे में। तो जो सप्तकोटेश्वर टेम्पल है ये हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, बताओ ये कौन से राज्य में स्थित है। Option A Goa, option B Karnataka, option C Maharashtra या फिर इनमें से कोई नहीं। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बात करता है दयानंद सरस्वती जी को लेकर। दयानंद सरस्वती जी को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि इन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है सत्यार्थ प्रकाश। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इन्होंने ब्रह्मो समाज को एस्टेब्लिश किया है ताकि वैदिक धर्म के अंदर में कुछ रिफॉर्म्स के जा सके, बदलाव किए जा सकें। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही हैं या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बात करता है अमृत पैक्स 2023 के बारे में। जो अमृत पैक्स 2023 है ये हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है। इसके रेफरेंस में आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। अमृत पैक्स 2023, अच्छा ये एक अभ्यास की तरह लग रहा है, क्या है बताओ, क्या ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है या एक नेशनल फिलेटिक एग्जीबिशन है या ये एक एस्टेरॉइड है या इनमें से कोई नहीं? बताओ इसका सही आंसर क्या है। ठीक है, उसके बाद अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में। तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये जो बॉडी है इसका जो मेन फंक्शन है वो है हमारा जो जियो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन उसको अपडेट करना। दूसरा, ये बॉडी मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में काम करती है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है।
वन ओनली, टू ओनली, दोनों सही हैं या फिर दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन खत्म हो गए, कोई क्वेश्चन नहीं अब। तो इतने से क्वेश्चन थे, फटाफट देखो आपने कितने सही आंसर दिए हैं। आप फटाफट मैं आप लोगों को सारे आंसर बताता हुआ चलता हूँ, चेक करना और अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखे बिना बिल्कुल नहीं जाना, ठीक है। तो पहला जो लास्ट वाले क्वेश्चन से मैं आंसर बताता हुआ चलूंगा आपको, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को लेकर जो ये दो स्टेटमेंट दिए गए थे, ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। मैंने आपको बताया था ना कि जो हमारा जियो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन है, उस जियो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन को, उस भूविज्ञान इन्फॉर्मेशन को अपडेट करने का ये बॉडी काम करती है, सही बात है। दूसरा, हाँ बिल्कुल ये मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में काम करती है, तो इसके रेफरेंस में अगर आप देखते हो तो हमारा सी करेक्ट आंसर है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। फिर आपसे यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया था अमृत पैक्स 2023 के बारे में। अमृत पैक्स 2023 क्या है? देखो ये क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि काफ़ी लोग कंफ्यूज रहेंगे, वो सोचेंगे एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, लेकिन ये मिलिट्री एक्सरसाइज नहीं है, ये एक नेशनल फिलेटिक एग्जीबिशन है। मैंने आपको बताया था ना, जो स्टाम्प होता है, स्टाम्प के माध्यम से काफ़ी सारी स्टोरीज, हमारा culture, history, art and culture चीज़ों को दिखाने की यहाँ पर कोशिश की गई है इस शो में। तो एक नेशनल फिलेटिक एग्जीबिशन है, तो option B is the correct answer. फिर अगले क्वेश्चन पूछा गया था दयानंद सरस्वती जी को लेकर। दयानंद सरस्वती जी को लेकर दो स्टेटमेंट से बताओ कौन सा सही है। पहला, इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश बुक को लिखा है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, इन्होंने ब्रह्मो समाज को एस्टेब्लिश किया था, यहीं पर गेम खत्म हो जाता है, ब्रह्मो समाज नहीं आर्य समाज, है ना। तो इस वजह से यहाँ पर स्टेटमेंट टू जो हमारा वो गलत हो जाता है, ऑप्शन ए केवल हमारा सही है। समझ में आई बात? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। फिर आते हैं अगले क्वेश्चन पर। आपसे पूछा गया सप्तकोटेश्वर टेम्पल के बारे में, हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, कौन से राज्य में स्थित है? तो option A is the correct answer, Goa में यह टेम्पल आपको देखने को मिल जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को लेकर, तो दो स्टेटमेंट से बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये इंडिया का लॉन्गेस्ट एक्सप्रेसवे है, चलो ठीक है, लेंथ इतनी है, गलत है, लेकिन चलो लेंथ ध्यान में नहीं रखा जाएगा, नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपसे पूछा जा सकता है ये दस राज्य से गुजरेगा, ऐसा नहीं है, छः राज्यों से गुजरेगा, मैंने आपको बताया था। तो स्टेटमेंट वन तो हमारा हो जाता है रॉन्ग। दूसरा स्टेटमेंट, ये पूरे एशिया का पहला एक्सप्रेसवे होगा जिसमें एनिमल ओवरपास बनाया जाएगा, यानी कि उस एक्सप्रेसवे के ऊपर इस प्रकार से पुल बनाया जाएगा, दोनों तरफ के जो जंगल होंगे, ताकि दोनों तरफ से जो जंगल होंगे ना, वहाँ से जानवर इस पुल का यूज़ करके इधर से उधर जा सकें, रोड की बजाय वो ऊपर से जा सकें, जिससे कोई एक्सीडेंट ना हो या फिर यहाँ पे कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ठीक है। तो बिल्कुल ये पूरे एशिया का पहला एक्सप्रेसवे है जहाँ पर एनिमल ओवरपास देखने को मिलेगा, तो option B is the correct answer. फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया ऑपरेशन दोस्त के बारे में। तो ऑपरेशन दोस्त एक सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन है जिसको भारत ने लॉन्च किया है, कौन से देश के लिए? तो यमन, श्रीलंका, टर्की, यूक्रेन, सबको पता है, यहाँ पर ऑप्शन सी यूक्रेन। बाकी जो आपसे क्वेश्चन पूछा था मैंने, यूक्रेन के लिए हमने यूक्रेन से भारतीय स्टूडेंट्स को निकालने के लिए एक ऑपरेशन जो चलाया था, उस ऑपरेशन का नाम क्या है, फटाफट बताओ।
आगे आते हैं, फिर आपसे यहाँ पर पूछा गया एक क्वेश्चन फॉरएवर केमिकल्स को लेकर। फॉरएवर केमिकल्स को लेकर आपको दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, फॉरएवर केमिकल एक लार्ज फैमिली के high persistence naturally occurring chemical हैं, तो ये तो गलत है। क्यों गलत है? यहाँ पे लिखा है नेचुरली अकरिंग केमिकल, यानी प्राकृतिक तौर पर आपको ये केमिकल्स मिले हुए हैं, ऐसा है क्या? नहीं, मैंने आपको बताया था ये केमिकल्स सिंथेटिक केमिकल्स है, मैन मेड केमिकल्स है, इंसान ने यहाँ पर इन केमिकल्स को अपने हाथों से बनाया है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो केमिकल्स हैं ये इतनी आसानी से एनवायरनमेंट में डिग्रेड नहीं होते हैं। हाँ, ये बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको बताया था एनवायरनमेंट में इतनी जरूरी इतनी आसानी से यहाँ पर ये बेकार नहीं होते, ख़त्म नहीं होते, तो ऑप्शन भी जो हमारा वो है बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है ना। पहला वाला गलत था, क्यों गलत था वो रीज़न हमने देख लिया है। तो I hope guys आप लोग को यहाँ पर ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। बाकी आपसे स्टैचू को लेकर क्वेश्चन बन सकता है, स्टैचू कौन से कंट्री में स्थित है, तो ध्यान रखना ये जो स्टैचू जो मैंने आपको बताया था क्राइस्ट द रिडीमर, वो ब्राज़ील में स्थित है। कौन से समिट पर, वो मैंने समिट का नाम भी बता दिया था। चलो इसी के साथ में करते हैं दोस्त हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त, और बता दो आपका क्या स्कोर आया है, है ना। देखते हैं किसने कितने क्वेश्चन सही किए हैं और आपके में इंप्रूवमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है, और वीडियो आपको कैसा लगता है आप अपने जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ है वो मेंशन करो, है ना। आपको यहाँ पर एक कॉन्फिडेंट जो कॉन्फिडेंट वाली फीलिंग है वो वीडियो के लास्ट में आती है या नहीं आती है। बाकी मैं कोशिश करता रहता हूँ कि जो आर्टिकल्स उनको क्रिस्प तरीके से इस वीडियो में कवर करता रहूँ। नाउ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।